नमस्ते विद्यार्थी भाईबनियो आज अम लिनियर इक्वेशन इन टू वेरियेबल्स को दोश्रो वीडियो लिये रहजुरोर गुप माझा आई सक्या चु रा आज अको वीडियो माँ आमे अच्छा अच्छा जो मला आर पड़दा छो जीवनमा उई अगी बड़दा छो आउनुस्तो यो भनाई लाई आत्मा साथ गरदैं हजुर रहा मी मिले रहा आज यो लिनेर एक्वेशन इन टू वेरियेबल्स को एलिमिनेशन मेठ़ड लाई मन लार ध्यान लार पड़नेचा आउनुस्त विद्यार्थी भाई बनियो लिनेर एक्वेशन इन टू वेरियेबल्स मा रहे का पर्तेक्स अब लाई फेरी एक पर्ट्या खानी रिवाइज गरनी चाहूं स्बंदा पाहिला एक्वेशन वनगो किया होतो वनदा और मैठ़मेटिकल स्टेटमेंट्विद एस वन वेरियेबल्स अद एक्वेल्स साइण इस कॉल्ड एन इक्वेशन वन्य पच्छी कम तीमा पनी यहुटा वेरियेबल हुना परने रह साथ साथ है इक्वल टू साइन हुना परने इसतो mathematical statement ले आमें इक्वेशन बन्दा चाऊंँ फर एक्जाम्पल अजुबले देखी रहनुगा चा 6x-5y-16 is equal to 0 यह यहुटा एक्वेशन हो किना बन्दा यहां x रव y वेरियेबल हुन रह साथ साथ है यहां इक्वल टू पनी साइन चा अब भनें बिद्ध्यर्थी भाई भनें आमें एक्वेशन बुजी सक्या चाऊंँ अब लीनियर एक्वेशन बनेंगो किया होता त्यों आमें बुजनी साऊंँ लीनियर बनेंगो an equation with degree 1 जुन एक्वेशन मा संपूर्ण वेरियेबल को degree 1 हुन्च तेलाए linear equation बनेंच विद्ध्यर्थी भाई भनेंगो degree बनेंगो किया होता highest power of the variable हो रत्यो highest power of the variable 1 हुन्च ली linear equation मा जास्तो अजुर ले यो screen मा देखाई रहेको example मा एरी रहनुबाँ छ वेरियेबल x र वेरियेबल y दुईटाई को power यहां 1 रहेको छ भनेंगो बनेंगो जा वेरियेबल और को power 1 हुन्दा छ र भाई बनेंगो हामिस अंग आमरो linear equation मा कती वड़ वेरियेबल जुना पर जास्तो अजुर ले एक्जाम्पल मा एरी रहनुबाँ छ एक्स र वाई इस एक्जाम्पल मा दुईटाई वेरियेबल हुन्दा बुजन बहुत विद्ध्या थिभाई बनेंगो अब आने आमी next topic तिर बढ़नी छाऊं र तेलाई पने आमी रिवाईज गरनी छाऊं standard form और general form of linear equation in two variables. Linear equation देख दा कस्तो हुन्च था? ax plus by plus c is equal to 0 जास्तो हुन्च विद्ध्यार्थि भाई बनेंगो संपूर्ण ले ध्यान राखनो ला? ax plus by plus c is equal to 0 एलाई हामी linear equation in two variables को standard form नत्र general form बन्दा छाऊं जाहां a, b, c real numbers हुन् र a is not equal to 0 and b is not equal to 0 यो condition लाई पनी satisfy गरेको हुन्वा पर्दा छा आउनुस्तो विद्ध्यार्थि भाई बनें योटे example लेरा आमी बुझनी चाहूं जासरी यहां 4x minus 2y minus 57 is equal to 0 यो equation अजू ले स्क्रीन में देखी रहानु बहाँ चाहूं यो हमरो equation standard form मा चाहूं र यह equation लाई आमी यह सेरी पन लेखना सक्चाहूं 4x minus 2y is equal to 57 यह लाई बनी आमी standard form नहीं मान्चाहूं बनेंबसी बिद्ध्यर्थी भाई बन्यो standard form मा के उना भाई न, denominators उना भाई न, brackets उना भाई न, यो कुरा ध्यान राखना ला र विद्ध्यर्थी भाई बन्यों यहां यो x अगाडी भाई को 4 लाई coefficient of x हामी बन्यों बने तेस्ते जैं y अगाडी भाई को minus 2 लाई coefficient of y बनेंच र वेरियेबल न भाई को यो number लाई constant बन्यों हामी यो कुरा ध्यान राखना ला र यी सम्पूर्ण theoretical कुरा था वही सके पची हमले आमरा हिशा भरू सजीलेरी करना सक्चाँ अब विद्ध्यर्थी भाई बन्यों हमले यहां बन्द अगिल्लों बीडिया मा पनी methods of solving simultaneous linear equations को बारे मां पड़े थियां कि हमी सहां तिन्टा method रहे का चान first substitution method second elimination method and third was graphical method र फर्स्ट वीडियो मां भाई बन्यों मले substitution method को बारे मां अजुर्लाइज सम्पूर्ण कुरा बुजाई सके गो थियें तर आजको एस वीडियो मां वनी आमी elimination method को बारे मां कुरा गरने चाहूं आउनुस्त विद्ध्यर्थी भाई बन्यों elimination method यूज गरे र हामी exercise बाट यहोटा sums गरनी चाहूं screen मा अजुर्ण ले हर देनुँँँँच दुइटा equations 2x plus y is equal to 5 and 3x minus y is equal to 5 र इदुइटा equation ले हामी elimination method मां solve गरनी चाहूं अब विद्ध्यर्थी भाई बन्यों एकदम हत्य पूर्ण कुरा मां बन्दैचू elimination method मां केके step शरूर है का छान्त let us discuss the steps involved in elimination method सबंदा first step हो check the coefficients of the variables अर्थात variables अगाडी भयगो coefficients लाई चेक गर अब coefficients चेक गर दा दुइटा कुरा होना सक्छन की तकती coefficients equal होला नारे की तकती coefficients equal चाहिन नारे अब विद्ध्यर्थी भाई बन्यों हमले ध्यान दिनू परच यहां के तो बन्द कोईफिशंट्स equal चन वनी मात्रा आमी थर्ड स्टेप तीरा लागनी चाहिए यदि coefficients अन इक्वल चन वनी परच अनी मात्रा आमी थर्ड स्टेप मा जाना सक्छाहूं अईले को लागिए आमी मानाऊं कि सपोज हमले variables का coefficient होरू चेक गर्यों र किता x को coefficient किता y को coefficient दुइक्टा variable मद्देमा यहुटा variable को coefficient सोरू बन्नाले तिनका अगाडी भयका नमबरोरू हामले equal फेला पार्यों तेस्वबाय आमी थर्ड स्टेप मा फेरी लागनी चाहूं थर्ड स्टेप लेक्ये बन्चत हो eliminate the variable with equal coefficients एसको अर्थ हो कि जुन variable को coefficients equal छन क्यों variable लाई eliminate गरा हटाऊ बुझनमा अर्थ विद्ध्यरति भाई भय नियो अब एक्स का कोईफिशंट्स होरू equal छन बनी हामले x लाई हटाऊनु पर्यों तेस्ते जाई y को coefficients equal छन बनी हामले y लाई हटाऊनी छन रध्यान राखनु अला कुनेई पनी coefficient मा x को पनी coefficient equal रव y को पनी coefficient equal हुँदै न तेस्तों बहाँनी तेस्तों अर्थ चैना कीता x को coefficient equal होला कीता y को coefficient equal होला अब यह 3rd step मां आमले के पड़े दो जस्को coefficient equal छ तियो variable लाई हाटाऊ अब कासरी हाटाऊनी तो तेस्कों लागी पनी दुईटा कीता आमले addition गरेर अब कोईफिशंट्स और variable लाई हाटाऊना सकेंचा कीता आमले सप्रैक्ट गरेर equal coefficients वहाएको variable लाई हाटाऊना सकेंचा प्रब विद्ध्यार्थी भाई भाई वाई नियो एसमा पनी आमले बुजना परने कुड़ा हुँँचा की हामी addition कईले गर चाऊं जब कोईफिशंट्स और को साइन अलग हुँँचा डिफ्रन्ट साइन चावणी आमले addition गरनी चाऊं addition अलग मिल्दो जुल्दो शब्द A बटा addition A बटा बने बची coefficients को साइन अलग चावणी addition गरनी पर चा coefficients को साइन सेम चावणी तेती बेला आमी सप्रैक गरनी चाऊं सम्पूर्ण विद्यार्थी भाईवणी इले यो ठाउमा वीडियो पाउज गरेर यो पूराई चाइन जुन ट्री डाइग्राम अजुले देखनु वाचा यहला एक्चोटी नोड गरनु अला ताहुन विद्यार्थी भाईवणी यो ट्री डाइग्राम को आधार मा हम यह तर सम्झोरू सॉल गरनी चाऊं हमलाई दिएगा इक्वेशन जुन 2x plus y is equal to 5 3x minus y is equal to 5 सबंदा पहिला काम हमरो इक्वेशन स्टैंडर्ड फॉर्म मा छनकी चाइनन यह आमले चेक गरनु पर चाऊ स्टैंडर्ड फॉर्म बननाले त्याँ डिनॉम्नेटर ता चाइनन कट्याई ब्रैकेट ता चाइनन अब आमले त्याँ एरी राचाऊं डिनॉम्नेटर पन चाहिना ब्रैकेट पनी चाहिना एक दम मिले को एक्वेशन जरू छनी दुइटेई तेशबाय मा अगी बडे रा यह दुइटेई एक्वेशन लाए नमबरिंग गरनी छो एक्वेशन वान रा एक्वेशन टू बने रा अब विद्यार्थी भाई बहन्यो हमरो फस्ट स्टेप अनुसार दुइटेई एक्वेशन मा हमी एक्स रा y का कोईफिशन जरू चेक गरनी छो अब यहां देखिर अनुबास हाजूले एक्वेशन वान मा एक्स को कोईफिशन 2 छो बने y को कोईफिशन 1 छो तेसते जैए एक्स को कोईफिशन 3 छो रा y को कोईफिशेंट कती छा तो अब y अगाड़ी क्याई पन नंबर छही ना वाने पची तेसको कोईफिशेंट 1 र साथे यहां माइनस बनी छा तेस्वार एक्वेशन 2 माँ y को कोईफिशेंट माइनस 1 रहेको छा अब यहां एक्स को कोईफिशेंट 2 र 3 रहेको छा रा y को कोईफिशेंट वने 1 र माइनस 1 रहेको छा अईलेको लागी यह माइनस साइन इग्नोर गरनू वने पची y को कोईफिशेंट यहां सेम रहे चा अब y को कोईफिशेंट सेम चा वने आमले के गरन पर्यों तो y लाई eliminate गर्ना पर्यों अब है eliminate कसे री गर्नी तो यहां साइन के रही चा अलग रही चा किना वांदा equation 1 मा y positive चा y को coefficient रो equation 2 मा y को coefficient negative 1 चा वने पाची अब जोले यह sentence लेखना पर्ने हुँँचा adding equations 1 & 2 अब दुटे equation तो यहां लेखनू 2x plus y is equal to 5 3x minus y is equal to 5 अब इनला यहां एडिशन गर्नी चाहूं जोड नी चाहूं अब ना ती किना पहला x लाई जोड नू यहां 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 तो यह 2x र यह 3x जोड दा कति भायो गुड 5x र यहां plus y र माइनस y लेकार कलाई cancel गर्चा र त्यो बंचा 0 अब राइट हैं साइड मा आयो वहानी इंडुड 5 लाई का चाहन 5 डॉस 5 त्यो बंच्पय अधिशन यह एक्वेसंच 1 & 2 गर्द हमले क्ये पत्तल आयो तो लास्ट अमाग वहरा 5x बराबर 10 गर्द फैशन अब एक्स को ती हुनी बहुत विद्द्यर्थिवाई बन्योओ येस, 10 अपन 5, देर्फोर, x is equal to 2, अब विद्धियर्थी भाई बन्यों, x को बैल्यू आई सक्यों, अब यो x को बैल्यू लाई, हामें equation 1 मा पनी राखना सक्चाऊंँ, और equation 2 मा पनी राखना सक्चाऊंँ, जुन equation सजीलो सबनाले स्यांचे, अना number अरू छन, तियो equation लाई, अजुरले रोजे रो, तिया एक्स को बैल्यू राखनू भाई बनी, कम क्याल्कुलेशन मा सजीले री आंसर आऊंछ, अब नेक्स्ट मेरो स्टेट्मेंट छा, put the value of x is equal to 2, इन equation 1, बन्यों पाचे माले equation 1 लाई रोजे, तेस्वाय बन्यों माले equation 1 लेखनी छुँ, जुन 2x plus y is equal to 5 हो, रो यो equation 1 मा, x को ठाऊं मा माले कती राखनी छु, 2 राखनी छु, बन्यों पाचे नेक्स्ट टेप हुनच, 2 into 2 plus y is equal to 5, जुन अगी 4 plus y is equal to 5 हुनच, रो y को बैल्यू अब आमी सजीले री निकालना सक्चा हु, 5 minus 4 गरे रो, बन्यों पाचे y को बैल्यू कती भा फाइनल स्टेटमेंट लेखना अबिर्शनु अला, दाज, the solutions is x is equal to 2 and y is equal to 1, नत्र हजुर ले राउंड ब्राकेट वित्र 2,1 बने रापनी लेखना सक्चा, जाहां 2 बने को x को बैल्यू जनाऊंच, रो 1 ले y को बैल्यू जनाऊंच, रो एसे री यो जुन लेखाई को त करीका छा, येलाई ordered pair आमी बन्दा छाऊं, आशा गर्चु कि अजुर ले चरलंगा चाई, यो हिसाब बुजनु बवएको छा, अनुस्त विद्ध्यर्थी भाई बईनियो, आमी elimination method यूज गरे रा अजर योटा हिसाब सल गरनी छाऊं, जाहां equation जरू राएका छान, 2x plus y is equal to 3, रा 2x minus 3y is equal to 7, रा मा फिर एक पाटक, elimination method मा भाई का step सरू रिवाईज गराऊनी छू, फर्स step थियो, आमरो check the coefficients of the variables, variables बनना ले x रा y, x रा y का coefficients चेक गरा, अब कोईफिशन्स चेक गरदा, किता कोईफिशन्स equal होलान, किता कोईफिशन्स unequal होलान, तर अनीक्वल भाई पनी, पहला हमले कोईफिशन्स लाई equal गराऊनू परच, कसेरी गराऊनी, जब अत्यों सम्झावला, तेती बेला मा अजुलाई भननने छू, रा अईलेको ला किता कोईफिशन्स लाई गरनी छहूं अब कोईफिशन्स लागेराऊन, तेती बेला मा अजुलाई परच, रा तेसते लाई, कोईफिशन्स लाई को शाहनी, आमी सब्त्राइक्शन गरनी छहूं। आउनुस्त विद्ध्यर्थी भाई बनियो आमी अब दुटै इक्वेशन्स नोट गरनी छाऊं र नोट गरी सके पचे आमी एर नी छाऊं कि एक्वेशन्स स््टेंडर्ड फं मा छन की छाईनान स्टेंडर्ड फं बननना ले डिनोम्ने द्रुमेटर्स हुना भाईनस भाईनौ ब्रकेट्स पनी हुना भाईनतु दुटै नामी यांड देख्या छेनोँ पने पची मा इद्विटेई equation जरू लाए equation 1 रए equation 2 नमबर गरनी छू अब वनी पालो रहेको छो द्विटेई equation मा भएका coefficient जरू चेक गरनी equation 1 मा x को coefficient 2 छो भने y को coefficient रहेको छो 1 रए equation 2 मा x को coefficient 2 रहेको छो रो y को coefficient रहेको छो माइनस 3 वन्युची विद्ध्यासी भाई बन्यों यहां एरनों तो ध्यान लारा मन लारा हमले की पत्त लागायों तो यहां coefficient जर दा यहां x को coefficient छो रू सेम रहे छो equation 1 मा पनी x को coefficient 2 थियो रहा equation 2 मा पनी x को coefficient 2 नहीं छो भने पची हामले यहां x लाई eliminate गरनों पर छो अब एक्स लाई eliminate गरना को लागी क्ये गरनी तो हमले कीता add गरनों पर्यों कीता subtract गरना पर्यों अब क्ये गरनी तो आमले यहां एरी रहा छाऊं दुइटे 2 को साइन पॉजिटिव रहे को छो भने पची सेम साइन रहे को छो रहा जब सेम साइन हुँँच ते ती वेला आमी के गर चाऊंता subtraction गर चाऊं भने पची यहां इक्वेशन 1 र 2 मा subtraction गरने छुँँच विद्ध्याति भाई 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 नियों दुइटे equation आमी नोट गरनी छाऊं अब सब्ट्राक्शन भने को क्यों तो एकदम ध्यान दियारा सुन्नों अला subtraction कासरी गरनी यो जुन equation 2 छ एसको पर्तेक टर्म्स को साइन आमी चेंज गरनी छाऊं जस्तो यो प्लस 2 छ बनी यहलाई माइनस 2 लेखना पर्यों यहां माइनस 3 छ बने पची तेलाई प्लस 3 लेखना पर्यों रहां 7 छ बने पची त्यों माइनस 7 उन्ये छ अब एस आधार मा आमले हिसाब गरनी छाऊं जसरी यहां आमले देखी रहाँ छाऊं 2x रर 2x यहां कैंसल हुन छा किना अंद तिनको साइन यहोटा को पॉजिटिव रर यहोटा को नेगेटिव छा रा y-3y गरदा-2y उन्ये छ अनि राइट एंड साइड मा 3-7 गरदा-4 उन्ये छ नेक्स्ट टेप माँ विद्ध्यार्थि भाई बाई बाई नियों y को वैल्यू चाहिए बने आमले के लेखनू परे था-4 upon-2 which is y is equals to 2 अब बिद्ध्यार्थि भाई बाई बाई नियों y को वैल्यू आई सगेगो छो यो y को वैल्यू लाई माँ equation 1 मा नत्र 2 मा राखने छू रो x को पनी वैल्यू फाइंड गरने छू अईले को लागी equation 1 नहीं सजी लो देखी राच तिस वारा मा यो y को वैल्यू equation 1 मा राख देछू equation 1 राएको छो 2x plus y is equals to 3 रो यसेरी गरी अजुले क्ये गरने तो y को जाहां पनी अजुले y देखी राण भाचा तियो ठाव मा क्ये लेखना परे आमले 2 लेखना परे लो तो विद्ध्याथी भाई बनियो यहां 100 ठाव मा 100 वैल्यू राखने वाला जसेरी यह भायो 2x plus 2 is equals to 3 अबा नेक्स्ट स्टेप मा क्ये गरने तो योजुन 2 छो यहला ही shift गरे राऊता लाई जाने रा 2x को वैल्यू पत्ता लगावनी 2x कती आयो तो 1 आयो सो एक्स कतिया आयो 1 अपान 2 वान बजी आम रो x को वैल्यू रही चा 1 अपान 2 रो y को वैल्यू टू रहे को चा वान बजी अजय युटा हिसाब आमले एलिमिनेशन मेथेड ले सजीले री सल गरेऊं अउन्यूस बिद्यर्थी वाई बन्यो एलिमिनेशन मेथेड यूज गरे रहा हमें थाड समस्पनी सल गरनी चाऊं तर question 3 चाई question 1 रो question 2 वान आली किती फरक की सिम कर आएको चा समस्तले मन ला र ध्यान ला र सुन्नू अला सबन्दा पहला आमें दुटे equation नोट गरनी चाऊं 2x plus y is equals to 35 र 3x plus 4y is equals to 65 र आमलाई यो equation जोरू elimination method ले नहीं solve गरना बने चाऊं र एलिमनेशन method अवता आमले बुजी सक्या चाऊं सबन्दा पहला आमले coefficient सोरू चेक गरना परने हुँँच र कोईफिशन्ट सोरू equal हुना सक्चन किता unequal हुना सक्चन unequal भाय पने आमले coefficient इक्क्वल गराऊना परने हुँँच जुन चाहिं कुराव यो एक्जाम्पल मा आमी बुजनी चाऊं पढ़नी चाऊं र अनिक्वल कोईफिशन्ट लाइ इक्वल गराई सक्चे पाची फेरी थर्ड स्टेप मा आमले इक्वल भाय को कोईफिशन्ट जुन वेरियेबल चा तेला हटाऊं चाहूं र त्यो हटाऊं नको लागे आमी addition नत्रा subtraction गर चाहूं र एडिशन्ट र सब्प्राक्षन गरनी कती वेला क्ये गरनी त्यो चाहिं आमी sign एरे डिशाइड गरदा चाहूं र विद्धेर्थि भाय बन्यों equation हजूर ले देखी रनुबा चाँ दुटै equation मले या नोट गरी सके र एडिटे equation standard form मा रहे का छन कताई पनी bracket चाहिना denominator चाहिना तेस्वार मले या equation 1 र equation 2 नमबर गरने छू र अब चाहिं आमरो पालो रहे को छो equations ओरुमा भाय का variables को coefficient चेक गरनी equation 1 मा x को coefficient रहे को छो 2 र y को coefficient रहे को छ 1 तेस्ते ही जाए equation 2 मा x को coefficient रहे को coefficient रहे को 4 यह दोस्तों विद्ध्यार्थी भाई वही नियो या नत x को coefficient रहे है ना नत x को coefficient सेम आयो नत y को coefficient सेम आयो भने पचि यहा अब आमले k न केई गरी coefficient सेम इक्वल तो गराऊना अर्च अब विद्ध्यार्थी भाई वही वहनियो आली किती ध्यान दे रहे हैं है रहे को आला हामले x को coefficient इक्वल गराये पनी हुन्च नत र y को coefficient इक्वल गराये पनी हुन्च किये गर्दा सजीलो हुन्च तेही हामले गर्णु पर्च अब आली किती ध्यान दे रहे हैं है यो 2 र 3 को LCM हुन्च 6 बने पचि यह equation 1 मा मैं यो 2 लाइ 3 ले multiply गर्ना पर्यों रहे equation 2 मा फेरी यो 3 लाइ 2 ले multiply बने पचि 2 ठाउं मा मैं ले multiplication गर्ना पर्यों यदि मा x को coefficient सेम गराऊना चांचु बने पर coefficient y का coefficient सरू मा सेम गराऊंचु बने मैं ले equation 1 मा मात्रै 4 ले multiply कर दिन्यों बने equation 1 रए equation 2 दुबैई ठाउं मा y को coefficient सेम हुन्च बने पचि यहा इक्स को coefficient सेम गराऊना बन्दा पनी y को coefficient सरू ले सेम गराऊना सजीलो रहे चांचु बन्दा यह उट्टा y is equal to 35 एलाइ 4 ले multiply गरनी अब मुल्टिप्लाइ गरनी अब मुल्टिप्लाइ गरनी वने को की हो तो विद्ध्यार्थी भाई भाई पाई नियो यो ब्रैकेट वित्र वाई गासाम पूर्ण टार्म लाई 4 ले multiply गरनी अब मुल्टिप्लाइ गरनी अब मुल्टिप्लाइ गरनी अब यह उट्टाइप गरनी अब यह उक्वेशन लाई माँ य को कोईफिशंट पोजिट्युQU पोर च्वेशन थ्री माँ य को कोईफिश्ण unpack लाई च्वेशन इक्वाल अई सक्वेशन अब कोईफिशंट इक्वाल y का coefficient is equal आये वने पचे हमले eliminate पनी y line गरनी हो तरह को सेरी गरनी add गरनी की subtract गरनी हेर नुच तो sin हेर नुच यहां पनी 4 cos positive नहीं चा रहा equation 2 मा पनी 4 cos positive चा वने पची same sin रही चा अब सेम साइन भाई बच सिखे गरना परचा तो subtract गरना परचा good so subtracting equations 2 & 3 वने पची equation 2 र 3 लाई note गरनु रहां जुन second equation उन्च दोसरू equation उन्च तिसको पर्तिक terms का साइन औरू change गरनू विद्ध्यार्थी भाई बन्यों मा फेर एक पटक बन्चू द्यान दियरा सुन्वाला सुप्रैक्टिंग बने को जुन यहां आमले तला equation लेख्या चाहूं यो equation को पर्तिक टर्म को साइन चेंज गरनी जसे यो positive 8x छा येसको साइन चेंज बायरा negative 8x जस्तों यहां positive छा यह पनी नेगेटिव यहां positive छा यहां पनी नेगेटिव वहने पच यहां 3 टर्म्स पॉजिटिव थिये अब शॉब्ट्रैक्शन यहां अपलाई गर दिनी योनी तिम्टै नेगेटिव वहने चन अब ना तीक ध्यानला रा सॉल्ट गरने अला अब पहला आमी एक्स लाई सॉल्ट गरने चाहूं 3 माइनस 8 हुँँच माइनस 5 वहने पचे आमरो यहां आंसर आयो माइनस 5x रा तेसे गरी यहां प्लस 4y रा माइनस 4y कैंसल बायरा 0 65 माइनस 140 करदा चाहूं तो तेसको आंसर आऊंच माइनस 75 अब नेक्स स्टेप मामा x is equal to minus 75 अपान माइनस 5 गरे रा सॉल्ट गरने चुँ जो की 15 हुँँच वहने पाची बिद्यार थी भाईवेन्यों यहां x को वैल्यू आयो अब यो x को वैल्यू लाई माँ एक्वेशन 1,2 नत्र 3 जून चाहि मालाई सजीलो लाग्चा तेसमा x को वैल्यू सब्सिट्यूट गरे रा y को वैल्यू पनी मा निकालना सब्दा चु अब यहां हैसो हेरदा खेर equation 1 नहीं सजीलो देख्या चा तेसमा रा equation 1 मा x को ठाउ मा 15 लेखेर मा शॉल गरने चु तो नेक्स स्टेप मेर भायो 2 इन्टो 15 प्लस y इकोल्स तो 35 रा नेक्स स्टेप मात्य होने चा य इकोल्स तो 35 माइनस 30 विच इस 5 अनुपसी बिद्द्यार्थि भाई बाई बन्यों x को वैल्यू 15 रा y को वैल्यू 5 आयो यहा नया कुरा हमले के पड़ें तो विद्द्यार्थि भाई बन्यों जब दुइटेई वेरियेबल्स को कोईफिशन्ट सेम हुन दैना तेती बेला हमले केई ने केई तेया मॉल्टिप्लिकेशन गरेरा इक्वेशन्ज मा कोईफिशन्ट ओर को वैल्यू सेम गराइन चा अब एसा ही गरी एसते ही किसिम को आजे योटा सम्स आमी सॉल गरनी चाहूं कोईशन्ट नमबर 4 3x-5y is equal to 20 and 7x plus 2y is equal to 17 मा दुइटे एक्वेशन पहिला नोड गरने चू स्टैंडर्ड फर्म मा हुनाले इनला है माँ एक्वेशन 1 रा एक्वेशन 2 गरी नमबरिंग पनी गरनी चू अब इनला है फेरे आमले एक पटक Elimination Method ले नहीं सॉल गरनी चाहूं रा अईले सम्पूर्ण विद्यार्थी भाईवाईनियोरले Elimination Method मा हुने पर्तेकी स्टैप औरू बुजी सक्नु गरनी चाहूं अब इस्टैप लाई ध्यान रागदे हामी यो हिसा अपलाई अगी बढ़ावनी चाहूं अब कोईफिशन्ट्स हामले पहला चेक गरनी चाहूं कोईफिशन्ट ओफ x कती चातो एक्वेशन 1 मा येस 3 रा कोईफिशन्ट ओफ y राएको चा माइनस 5 त्यस्ते जानी सेकेंड एकोईफिशन्ट्स हाम्ले x न perse बफिशन्ट्स नास सेम त्यस्ते नास हामले x नत्रओ चोटि नहीं करना पारुचा कीना वन्दा? यहां x को कोईफिशेंट चा 3 रा 7 रा 3 रा 7 को LCM होन्च 21 बने पची x को कोईफिशेंट सेम गराऊना लाई यह 3 लाई 7 चा मल्टिप्लाइ गर्नु पार्यो रा, yह 7 लाई 3 चा मल्टिप्लाइ गर्ना पार्यो तरह पनी म y को कोईफिशेंट सेम गराऊंचु। कीना तो बन्दाई है, sin पनी अलग अलग रहेको छ, y का कोईफिशेंट चरूको, sin अलग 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 रहेको छ, sin अलग छ वनी हामरो सल्यूशन सजीलो हुँँच। तेस बार महील के गरनीचु दो विद्ध्यार्थी भाई बन्यो, यह-5 र-2 लाईम एक्वल गराऊंचु। सेम गराऊंचु। क्यारी-5 र-2 कोई-LCM लेर,-5 र-2 कोई-LCM उन्च 10, तेस बार महील यह-5 लाई 2 ले मल्टिप्लाई गरनीचु। र-3 पची फेरी, यह-2 लाई-5 ले मल्टिप्लाई गरनीचु। वने पची, इक्वेशन 1 लाईम, 2 ले मल्टिप्लाई गरनीचु। ध्यान देरेहरनु अला, यहां कुरारु आप है हाइलाइट बहीराचु। अले बने, आमें, इक्वेशन 1 लाई लिएका छाऊ। र-2 ले मल्टिप्लाई गरनीचु। अब 2 ले मल्टिप्लाई गरनु वनेको, पर्तेक टाम्ज लाई 2 ले मल्टिप्लाई गरेरा ब्राकेट खलनु हो। So, next step मत्य हुना चाह 6x-10y is equal to 40। यहलाई, महीशन 3 ले महीशन 3 लाई लेखनाचु। अब, । लेक्वेशन 2 लिनी हुम, र-Eक्वेशन 2 लुच दुप्लाई वी लिए, अन बOTH SIDES, I am going to multiply by 5। Is this clear ? So, it will be 35x plus 10y is equals to 85, This I am going to number it as equation number 4 अब ध्यान दिया रहे हरने तो भी द्यारती भाई भाई नियो यहाँ y का coefficient जरू same भाई की भाई नन्त भाई equation 3 मा पने y को coefficient 10 छा यहाँ equation 4 मा पने y को coefficient 10 नहीं छा अब हामी यह y लाई eliminate गरनी छाऊं अब हाँ eliminate गरनाको लागी हाँ क्ये गरना परने छाऊं यहाँ sin अलग छा रजब साइन अलग हुँँच हामी क्ये गर चाऊं एड गर चाऊं आउनुस्त विद्यार्थी भाई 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 नियो equation 3 पर equation 4 लाई हामी अई ले भाई आड गरनी छाऊं एड गर दा विद्यार्थी भाई भाई नियो केई पनी गर नू पर देना simply आमले coefficient ले एड गरनी मात रहो पर एक्जाम्पल यहां 6x प्लस 35x कति भाई तो 41x रा नेक्स्ट यह माईनस 10y रा प्लस 10y ले एक आरकलाई कैंसल गरे रा 0 हुँचन रा राइट हैन साइड मा फेरी 40 रा 85 जोड़ दा हुँचा 125 नेक्स्ट स्टेप मा मैं लेखनी चुँ एक्स इज इकोल्स टू 125 अपन 41 अब यहां भन्दा धेरे यो फ्रेक्शन लाई हामी सिंप्लिफाई गरना सकते नौ तेसो बर मा एक्स को वैल्यू लाई 125 अपन 41 ने माने रा अगी बढ़नी चुँ अब विद्ध्यार्थी भाई बन्यो इक्वेशन वान मा मैं ले एक्स को वैल्यू राखने चुँ सर्व प्रथम तो एक्वेशन वान हमले लेखना परने हुँँच जुन की 3x-5y is equal to 20 हो यो एक्क्वेशन मा जहां पनी एक्स च तियो ठाउमा मा अबाव 125 अपन 41 लेखनी चुँ रा नेक्स स्टेप मा विद्ध्यार्थी भाई बन्यो तो पहले यहां देखी रानुबा च यहां यो 3 लाइ 125 सा मुल्टिप्लाइ गरे वानी तो हुने चा 375 अपन 41 एज इट इस अरुकुरा पनी जेक्को तेही आमी लेखनी चाहूं अबा नेक्स स्टेप मा विद्ध्यार्थी भाई बन्यो यो माइनस 5y लाइ मा राइटन साइड मा लागने चु रह यहां भाईक प्लस 20 लाइ मा यताले रावनी चु तियो गर्दा आमरो इस्टेप हुने चा 375 अपन 41 माइनस 20 इस इकॉल्स तू 5y रविद्ध्यार्थी भाई बन्यो अब यहां मानी आमी क्रॉस मॉल्टिप्लाइ गरने चाहूं क्रॉस मॉल्टिप्लाइ गरने क्या हुने चाहतो नेक स्टेप 375 माइनस 20 इन्टू 41 इन्टू 41 इस इकॉल्स तू 5y अनि जब हम हमी 41 इन्टू 20 गर्चाहं आंसर आयो 820 यो स्टेप कासरी आयो यहला चाहिए ना थी किन ध्यान दियर भुजनु अला रह एस पचाहड़ी आमरो आंसर आयो माइनस 445 अपन 41 इस इकॉल्स तू 5y फेर यह जुन 5 चाहा यहला हमी यह यह शिफ्ट करनी चाहंग यह 5 यह यह ला हमुल्टिप्लाइ गरी रह थियो वन्वाइट गर्चाह बनने यह यह दिनूम्नेटर मा आंसर आयो यह इकॉल तू माइनस 445 अपन 41 इन्टो 5 इच इस माइनस 89 अपन 41 यह लाह पन हमी यह यांदर देरह सिंप्रिफाइगारना सक देना हूँ वन्निपाची हम्रो सुल्यूशन जरॉय को चाहे एक्स बराबर 125 अपन 41 एंड y बराबर माइनस 89 अपन 41 समस्त विद्यार्थी भाहिवाईनी ले यो विडियो बारम बार हेरनो अला किन वन्दा यह यह उटा आमले महत्त पूर्ण वेरी इंपोर्टेंट मेथर्ड जासला आमी एलिमिनेशन मेथड वन चाहूं यो पड़ेका चाहूं किन वन्दा आमी वर्ड प्रब्लम्ज मा पनी यो मेथड लाई बारम बार यूज गरी राखनी चाहूं समपूर्ण वीडियो लाई हेरदुनु भायमा महजुर्गो धरै आभारी चू र क्रिपयागरे रा आफनो साथ ही भैबहरू समपան्ञा पनी यो वीडियो सेर गरनी आला र सब्सक्राई stanie göster निंदम पनी COPmates अजरो ले भन्वाला हस्त धन्यबाद र चुन हाम्रो थर्ड मेथड छ ग्राफिकल मेथड तियो पनीमा छिट्टे अपलोड गरने छु बन्नी बाचा गर दै ऐलेको लागे सम्पूर्ण विद्ध्याति भाईवाई नियोट विदा चान छु धन्यबाद